सलमान फार्सी एक इस्लामिक इन्वर्मेंटल स्कूल है, जहां इल्म की रोश्णी है, साथ ही CVSC-based syllabus, well-equipped science and computer lab, all qualified teachers, separate girls and boys sections, ample of playground with natural environment or swimming pool for pre-school, spoken English, नमाज, Islamic syllabus from the beginning, अपने बच्चों को इस्लामिक महौल और आला तालीम दे, आज ही admission ले reasonable fees के साथ, सलमान फार्सी स्कूल आपके बच्चों की मुस्तक्विल की तामीर, मैं है इस्लामोदिल खान और आप देख रहे हैं प्रहाटर्स, बालू से भरा एक ट्रट पूरे परिवार की जिन्दकी निगल गया, परिवार के आठ लोगों की मौत हो गई, सिर्फ एक बच्ची जिन्दा बच्ची है, हाथसा हर्दोई के शहर से करीब 50 किलो मीटर दूर कानपूर हाइवे पर रात करीब देड़ बचे मलावा चुंगी के पास में हुआ है, जहां अपनी जोपड़ी में रोट के किनारे सोरहे परिवार पर बालू से लदा एक ट्रक पलट गया और पूरा परिवार उसके नीचे दब गया, हाथसे के बाद मानो वहाँ पर चीफ पुकार मच गई, पुलिस को भी इस हाथसे के जानकारी अस्थानिये लोगों ने दी, जेसीपी के पहुँचने के पहले तक अस्थानिये लोगों ने हाथ से बालू हटाने की कोशिश की, मगर जेसीपी जब पहुँची उसके बाद बालू हटाया गया और जोपड़ी में सो रहे आउधेश के परिवार के आठ लोगों की इसमें मौत होगे मेरे तक की पहचान अवधेश 45 साल उनकी बेबी सुधा 42 साल जबकि तीन बच्चे सुनेना 11 साल लल्ला 5 साल बुध 4 साल और इनका दामाद करन 25 साल बेटी 22 साल और इनकी बेटी कोमल 5 साल के रूप में हुई है जबकि बिट्टू नाम की एक बच्ची जो है वो खायल है जिसे इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराए गया है वहीं बताया जा रहा है कि जिस ट्रक से हास्था हुआ है उस ट्रक ड्राइवर को भी पुलिस ने हिरासत ले लिया है और आगे इस पूरे मामले की इन्विस्टिगिशन की जा रही है रात में एक ट्रक कानपूर की तरफ से सफेद बालू लाद कर हब्दोई की ओर जा रहा था यहां मलावा कस्वा है यहां नियंत्रित होके रात में करीब डेड़ बजे के आसपास पल्टी है और सड़क के किनारे कुछ लोग सो रहे थे जिसमें ट्रक पलटने के बाद आट लोग की डित हुई है और एक छोटी से बच्ची घायल हुई है अभी हम लोग घटना स्तल्पे हैं देख रहे हैं यह दुरगटना कैसे हुई जो डेडवाडी हैं उन्हें पोश्माटम के लिए भेज दिया गया है ट्रक का जो ड्रैवर हो भी पकड़ा गया है और आगे की पूस्ताज की जाएगी कि यह दुरगटना कैसे हुई है और कहां से कहां जा रहा था जो परतंदर श्याजानकारी में लिए हुई है